नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करूंगा आइसोलेशन वाल्व यानी कि मोटराइज बटरफ्लाई वाल्व, जो आपका चिल्लर प्लांट में हो गया, chill water line and condenser line और कूलिंग टावर में इनलेट आउटलेट में ये वाल्व इंस्टॉल किया जाता है। ये जो वाल्व है आपका फुल्ली ओपन होगा और फुल्ली क्लोज होगा। इसमें मॉड्यूलेटिंग वाला जो टू वे वाल्व लगा हुआ रहता है एच यू में या सी एस यू में, उस तरह का नहीं है कि उसको आप आधा में भी कंट्रोल करके रख सकते हैं, लेकिन ये आपका कंट्रोल मतलब फुल्ली होगा, पूरा क्लोज हो जाएगा या पूरा ओपन होगा। तो बीएमएस सिस्टम के लिए इसका वायरिंग किस तरह से किया जाता है उसके बारे में आज बात करूंगा। तो इसमें हमारा जो बीएमएस सिस्टम के लिए केबल शेड्यूल जो बनता है उसमें आपका लिखा हुआ रहेगा शेड्यूल में open close command and open close status. तो इसमें मान लीजिए two core two core cable डालिएगा, तो टू कोर केबल डालिएगा तो मान लीजिए टू कोर आपका जो है आपका कमांड के लिए डाले हैं, तो इसमें वाल्व जो है इसमें टू थर्टी का ऑपरेट करता है, टू थर्टी पावर यूपीएस का इसमें देना पड़ता है, ये ऑपरेट करेगा टू थर्टी से। तो टू थर्टी का अगर डालेंगे आप तो एक लाइट दे दिए, डी ओ पॉइंट से हमारा कमांड दे दिए और एक न्यूट्रल दे दिया, तो इसमें पावर आ जाएगा। नॉर्मली ओपन में जैसे पावर दे दिया ये ओपन हो गया, ठीक है। लेकिन इसको क्लोज भी करना है तो न्यूट्रल और लाइट में दे दिया तो ऑन कर दिया, लेकिन इसको क्लोज करना है तो क्लोज करने के लिए और एक केबल चाहिए, क्योंकि इसमें रिवर्स और फॉरवर्ड सिस्टम रहता है। और डीआई पॉइंट के लिए जो स्टेटस है उसमें टू कोर आपका काम करेगा। तो इसका वायरिंग कैसे करना है उसके बारे में जानकारी लेते हैं, चलिए देखते हैं। तो जैसे आपका बटरफ्लाई वाल्व जैसे उसका कवर ओपन करेंगे तो कवर का बैक साइड में ये लिखा हुआ रहेगा one three four five six seven A B C D E F, तो इस हिसाब से लिखा रहेगा। लेकिन हमको जिसमें काम है उसका केबल में मार्किंग किया हो, जैसे वन थ्री फोर, वन में आपका न्यूट्रल आएगा, थ्री में आपका ये एन ओ पॉइंट है और फोर जो है एन सी पॉइंट है, और ए और सी में हमको टर्मिनेशन करना है डी आई पॉइंट। ये स्टेटस बताएगा ओपन क्लोज स्टेटस, और ये तीनों जो है ये दोनों है हमारा ओपन क्लोज कमांड। तो डी ओ टी बी से टू कोर केबल आएगा, थ्री और फोर में कनेक्शन होगा, और न्यूट्रल आपका एक टर्मिनल ब्लॉक लगा के इस तरह का एक सिंगल टर्मिनल ब्लॉक लगा के ले आ सकते हैं, न्यूट्रल में आके डायरेक्ट कनेक्शन कर देना है। न्यूट्रल वन नंबर है, ये ध्यान रखिएगा। और डी I T B से टू कोर ले के ए और सी में कनेक्शन कर देना है। तो जैसे वायरिंग इस हिसाब से किया हुआ, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं ताकि आपको काम आए। तो जैसे हमको वायरिंग इसका किस तरह से करना है, डीडीसी पैनल से आपका थ्री कोर एक कमांड के लिए आ गया और न्यूट्रल और टू कोर आपका डीआई पॉइंट के लिए। तो वायरिंग किस हिसाब से कीजिएगा डीडीसी पैनल में, पहले आपको एमसीबी लगाना ज़रूरी है, जितना वाल्व है। अगर एक वाल्व है तो एक एमसीबी लगाना है, अगर एमसीबी नहीं है तो आप इस तरह का फ्यूज कनेक्टर्स भी लगा सकते हैं। फाइव एम्पियर का आप फ्यूज कनेक्टर लगा सकते हैं।
तो जितना वाल्व है अगर एक है, मैं एक के लिए यहाँ बता रहा हूँ तो एक ही में एमसीबी बता रहा हूँ। तो लाइट न्यूट्रल डीडीसी पैनल से लूप कर लिया, यहाँ पर एमसीबी लगा दिया और न्यूट्रल के लिए यहाँ एक टर्मिनल ब्लॉक लगा दिया है। उसके बाद डायरेक्ट आपका वाल्व में न्यूट्रल आ गया है, ठीक है, टर्मिनल ब्लॉक से। और जो हमको इसमें N O N C power चाहिए जैसे, तो एमसीबी से हम डायरेक्ट आपका 24 वोल्ट का जो रिले है उसमें ले जाएंगे। रिले में ऑपरेट करके दिखा देंगे आपको, रिवर्स और फॉरवर्ड वाला सिस्टम रहेगा उसमें। तो कमांड में कनेक्शन कर दिया और एनओ का जो पॉइंट है आपका ये थ्री में आके कनेक्शन होगा और एनसी का जो पॉइंट है आपका फोर में कनेक्शन होगा। तो कमांड और एनसी अभी डायरेक्ट पहले कोई भी रिले हो ये शॉर्ट रहता है, तो ये क्लोज कंडीशन में अभी रहेगा। तो जैसे ही हम मतलब इस रिले को ऑन कर देंगे, डीओ से हमारा सिस्टम से ऑन कर देंगे, तो एनसी से काट के एनओ पे चल जाएगा, तो ये हमारा जो वाल्व है ये ऑन हो जाएगा। और ए और थ्री आपका ये कनेक्शन शॉर्ट हो जाएगा, डीआई पॉइंट है, ड्राई कॉन्टैक्ट है, तो ये शॉर्ट हो जाएगा, तो डीआई पॉइंट हमारा बताएगा। तो जैसे डीआई पॉइंट में two core one square M M यहाँ पर कनेक्शन इस हिसाब से होगा और थ्री कोर का आपको डालना है वन स्क्वायर एम इस हिसाब से। अब यहाँ पर सिस्टम बता देते हैं, ट्वेंटी फोर वोल्ट का रिले होता है या रिले कार्ड भी लगा हुआ रहता है, सेपरेट सेपरेट रिले भी बहुत सारा जगह में रहता है। तो डीओ पॉइंट हमारा जो कंट्रोलर ये है, तो यहाँ से ट्वेंटी फोर वोल्ट पावर एक आ गया और जीरो वोल्ट आपका डायरेक्ट पहले से कनेक्शन किया हुआ रहेगा। तो जैसे हम सिस्टम से डीओ का यहाँ से इसको कनेक्शन कर देता है, तो ऐसे ही एनसी कॉमन और एनसी जो ये काट के एनओ पे आपका पावर चल जाएगा। तो ये open status open close command चल जाएगा, ओपन बताएगा तो हमारा डीआई पॉइंट भी इंडिकेशन देगा। इसी हिसाब से ये वायरिंग किया हुआ रहता है। तो मैं एक मैनुअली वाला सिस्टम में आपको दिखा देता हूँ रिवर्स फॉरवर्ड करके कुछ इस तरह का। तो जैसे कि ये मान लीजिए फील्ड साइड का ये आइसोलेशन वाल्व का टर्मिनल ब्लॉक है, ये आपका न्यूट्रल हो गया, फिर आपका प्लस है, फिर प्लस मतलब टू थर्टी का ये लाइट है, एनओ पॉइंट है, फिर एनसी पॉइंट है, ये नॉर्मल कंडीशन में रहेगा, नॉर्मल क्लोज में, फिर ये नॉर्मल ओपन में। तो जैसे मैं अभी पावर रिले में लगा दिया हूँ और एक टू थर्टी का पावर दे दिया हूँ और रिले के लिए ट्वेंटी फोर वोल्ट पावर के लिए और एक उसमें फ्यूज कनेक्टर लगा दिया और एक न्यूट्रल के लिए कनेक्टर लगा दिया। तो ग्रीन केबल जो हमारा आपका डायरेक्ट आपका मान लीजिए यहाँ से आ रहा है, तो ये जी आपका न्यूट्रल हो गया, ठीक है। और टू थर्टी का ये दो गया है आपका मान लीजिए यहाँ से रिले से, एक है आपका ब्लू केबल, ठीक है, ये आपका ओपन नॉर्मली ओपन है, और जो रेड केबल है वो एनसी है नॉर्मली क्लोज। और यहाँ पर मैं ट्वेंटी फोर वोल्ट पावर दे दिया हूँ, ठीक है, ये। तो जैसे मैं अभी फ्यूज कनेक्टर से मैं डीओ इसको ऑपरेट करता हूँ, तो पहले मैं पावर दे देता हूँ, पावर देंगे तो ये रन होने लगेगा डायरेक्ट, ये जो मोटर है ये रन होने लगेगा। तो जैसे पावर दूंगा जैसे रन हो रहा है, ठीक है। आप जैसे मैं इसका इसको ऑफ करते हैं तो फॉरवर्ड में अभी चलने लगेगा। एक मिनट थोड़ा, तो जैसे इसको मैं डीओ से इसका जो आपका रिले देख रहा है पावर जल रहा है इसको काट देते हैं तो फिर नॉर्मल कंडीशन में फिर उधर से चलने लगेगा। अभी पावर काट गया है उधर से, तो ये मतलब लिमिट स्विच कुछ हिसाब से लगा हुआ रहता है, वहाँ जाके फिर ये पावर कट जाता है जो आइसोलेशन वाल्व है आपका। और जैसे मैं फिर से कमांड दे देता हूँ तो फिर उधर से ऑन होने लगेगा। तो इसी हिसाब से ये ऑपरेट होते रहता है। तो धन्यवाद आप सभी का मेरे वीडियो देखने के लिए, और कुछ जानकारी मिला है तो आप लोग कमेंट कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए और वीडियो पूरा देखिएगा तो तभी समझ में आएगा। मान लीजिए मैं आपका अभी आइसोलेशन वाल्व यहाँ पर शो नहीं करवाया, तो आप गूगल पर सर्च कीजिएगा motorise butterfly valve Honeywell company का, तो आपका ब्लैक कलर का या ऑरेंज कलर का शो करेगा। तो उसमें इस हिसाब से वायरिंग किया जाता है जैसे मैं अभी बताया हूँ। तो धन्यवाद आप सबका बहुत बहुत जो इतना दिन से आप लोग वीडियो देख रहा है और मेरे चैनल में जुड़े हैं। जो नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। अभी बीएमएस का बहुत सारा वीडियो आने वाला है। धन्यवाद।